Hello friends, welcome back to analyzing stock market. तो आज हम बात करने वाले हैं Tata Steel के बारे में और उसका स्टॉक एनालिसिस करने वाले हैं 12 August 2021 के लिए। तो चलिए अब हम जाते हैं सीधा अपने चार्ट पे। तो यहाँ पे ये चार्ट मैंने ओपन कर लिया है। ये चार्ट मैंने अपने ज़ीरोधा के अकाउंट से ओपन किया है। अगर आपके पास अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं है तो नीचे लिंक मैंने ज़ीरोधा की दे दी है, वहाँ से जाके आप अपना डीमैट अकाउंट जो है वो ईजिली ओपन कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं सबसे पहले आज के दिन जो है Tata Steel में क्या हुआ। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं आज के दिन जो है Tata Steel यहाँ पे 3.83% के पॉजिटिव में यहाँ पे क्लोज हुआ और इसकी जो क्लोजिंग हुई है वो हुई है 1426.20 पे। तो यहाँ पे ये जो है आज के दिन बहुत ही पॉजिटिव रहा है। भले ही यहाँ पे जो है आज मार्केट सेंटीमेंट जो है वो नेगेटिव रहा है, लेकिन यहाँ पे ये tata Steel जो है आज के दिन पॉजिटिव रहा है। तो कल यहाँ पे आपको क्या देखने मिल सकता है, क्या ऐसी पॉजिटिविटी कल के दिन भी इसमें देखने मिल सकती है या फिर कोई यहाँ पे जो है एक बड़ा डाउन मूवमेंट आने वाला है या फिर नहीं, उस बारे में हम बात करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे हमने वन डे का चार्ट जो ओपन किया है। वन डे के चार्ट में हम देखते हैं सबसे पहले क्या दिखता है। तो यहाँ पे वन डे के चार्ट में जैसे कि आप देख सकते हैं वॉल्यूम जो है वो नॉर्मल मतलब एवरेज वॉल्यूम यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे कोई ज़्यादा खास बात नहीं है वॉल्यूम में, जो नॉर्मल सा वॉल्यूम है यहाँ पे, और एक छोटी सी जो है वो ग्रीन कैंडल यहाँ पे बनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट के सेशंस में यहाँ पे जो है इतने एरिया में ही जो है स्टॉक घूम रहा है। तो यहाँ पे आज के दिन जो है एक ग्रीन साइड मूवमेंट आया है, जो आपको कल के दिन डाउन साइड दिखा था, आज के दिन जो है वो ग्रीन साइड हो चुका है। तो कल यहाँ पे क्या होने वाला है उस बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे 1 आवर का चार्ट जो मैंने ओपन किया है, तो कल यहाँ पे आपको जो है एक स्टॉक RSI जो हमें बता रहा है एक चीज़ जो है यहाँ पे नेगेटिविटी आ सकती है कल के दिन। कल यहाँ पे जो है आपको 1 to 2% के बीच में जो है आपको इसमें डाउन साइड देखने ईजिली मिल सकता है। इवन 1.5 to 2.5 के तक जो है आपको ईजिली यहाँ पे एक डाउन साइड देखने मिल सकता है। तो यहाँ से जो है आपको थोड़ा सा सावधान हो जाना चाहिए। यहाँ पे ये जो 1396 जो है एक अच्छा सपोर्ट एरिया है, लेकिन यहाँ पे जो है आप इसमें जो है चांसेस बहुत ही कम है जो कल के दिन जो है ये सपोर्ट एरिया को जो रिस्पेक्ट करके जो है अपसाइड मूवमेंट ले। तो यहाँ पे आपको एक डाउन साइड देखने मिल सकता है। डाउन साइड जो है 1370 तक का आपको देखने मिल सकता है इस स्टॉक में कल के दिन। और यहाँ पे 1370 को तोड़ा तो यहाँ पे और एक बड़ा डाउन साइड देखने मिल सकता है, जो है ये 1339 का जो है यहाँ पे एक बड़ा डाउन साइड देखने मिल सकता है। यहाँ पे ओपनिंग अगर पॉजिटिव रही तो भी यहाँ पे जो एक रेजिस्टेंस जो आपको मिलता है, जो यहाँ पे एक मेजर रेजिस्टेंस का काम कर सकता है कल के दिन, वो है 1437, जो बहुत ही नज़दीक है आज के क्लोजिंग से। तो यहाँ पे मोस्टली अगर ओपनिंग भी पॉजिटिव हुई तो यहाँ पे जो आपको डाउन साइड देखने मिल सकता है। तो यहाँ पे कल के दिन जो आपको थोड़ा सा इस पर कॉशियस रह जाना चाहिए। अगर आप यहाँ पे शॉर्टिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा मौका है। 137 से जो शॉर्ट करेंगे तो आपको 1396 का पहला टारगेट, 1370 का अगला टारगेट और 1339 का जो है थर्ड टारगेट, मतलब हमने यहाँ पे जो है आपको 3 टारगेट ऑलरेडी दे दिया है जो आप इजीली यहाँ से जो है ग्रैब कर सकते हो, यहाँ पे प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हर एक चीज़ को जो है कंफर्मेशन कैंडल के साथ देखें और यहाँ पे हम आपको दोनों साइड का व्यू बताएंगे ताकि आप यहाँ पे जो है अपना कंफर्मेशन कैंडल और यहाँ पे अपना चार्ट एनालाइज करते हुए ईजीली जो है आप एक अच्छा खासा जो प्रॉफिट कमा सके। तो यहाँ पे फिलहाल अगर हम अपसाइड की बात करें, यहाँ पे कल के दिन 1439 को इसने तोड़ दिया, मतलब यहाँ पे आपको जो है एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिया। तो यहाँ पे आपको 1462 का जो है एक बड़ा मूवमेंट आपको देखने मिल सकता है कल के दिन। और मे बी यहाँ पे जो है 52 वीक हाई तक जो यहाँ पे जो है उसके नज़दीक तो ज़रूर आ ही जाए, लेकिन मोस्टली यहाँ पे चांसेस जो है वो है 1439 से लेके आपको डाउन साइड देखने मिल सकता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको जो कल के दिन थोड़ा सा सावधानी से इसमें ट्रेड करनी चाहिए और उस हिसाब से कंफर्मेशन कैंडल लेते हुए देखते हुए यहाँ पे ट्रेड करनी चाहिए और अपना जो स्टॉप लॉस मेंटेन करके ही चलना चाहिए। तो अगर आपको हमारा एनालिसिस पसंद आया तो कृपया हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.